हेलो एवरिवन हेनमन होमेहाल में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ सत्यमकर्षिप बीएचमस और आज मैं बात करने जा रहा हूँ कि अगर कोई बहुत लंबे समय से एलोपेथिक मेडिसिन यानि कि अंग्रेजी दमाओं का सेवन कर रहा है तो उसके असर को खब्म कर करना चाहरा है उस होमेथिक दबा के बारे में जानेंगे तो देन ना करते हैं इस वीडियो को शुरू करते हैं देखिए जो अंग्रेजी दबा होती है एलोपेथिक मेडिसिन होती है वो कभी-कभी लेना तो हमारी बाड़ी के लिए सही होता है या फिर कुछ ऐसे जिनमें कि इसको लेना बहुत जादा जरूरी हो जाता है अगर जादा जरूरी नहीं है तो इसको अवोइड ही करना चाहिए लेकिन इसके साथ में साइड इफेक्ट भी काफी जादा देखने को मिलते हैं जो हमारे वाइटल ऑर्गन है यानि कि जिनके बिना हमारी बौडी कि रह नहीं सकती जैसे कि हर्ड हमारा लिवर और ग genome प्र भी इसका काफी जादा असुर होता है यहां कि तो उसको आसी दवा कि जाएग हो उसकच हो रहा है तो इसकी जो इंटेस्टेन है claia syndrome कि प्रिस्ट curriculum होती है उनको बढ़ा दिया जाता है जिससे कि उसका इस ड्व videos च देनी पड़ती है और उस दवा की उसको आदत भी लग जाती है साथी साथ अगर किसको डायरिया की समस्या बनी रहती है तो उसके इंटस्टैंड में जाकर ऐसी मेडिसिन एक्ट करती है जिससे कि इसको स्टूल पूरा ड्राय अफ हो जाता है और उसको पॉंस्टिपेशन की समस्या भी देखने को मिल सकती है और बाद में उसको काफी जादा और डायरिया की समस्या भी देखने को मिलती है तो इस तरीके से काफी जादा एडवर्स एपक्ट होते हैं ऐलोपेथिक मेडिसिन सिस्टम के और मैं यहाँ पर कोई इस medicine system की बुराई नहीं कर रहा हूँ जरूरत के समय पर बहुत ही जादा अच्छे तरीके से इसका इस्तेमाल किया जाता है या फिर बहुत serious condition है तब यह patient की जान बचाने के लिए बहुत ही जादा सक्षम है अन्य तागर जिन लोगों इसकी आदत लगए है तो उसके adverse effect उनकी body पर देखने को मिलते है जिनको खत्म करने की जरूरत बहुत ही जादा जरूरी है जब patient को antibiotic दी जाती है तो 100% में जिस जो 5% cases होते हैं उसमें patient को allergy देखने को जरूर मिलती है यहाँ पर अन्य कारण भी हो सकता है लेकिन ऐसा देखा गया है कि 5% cases में patient को allergy या फिर skin diseases वहाँ पर देखने को मिलती है बहुत से लोगों को जो है allopathic medicine suit नहीं करती है और उनका weight भी खराब हो जाता है और डैलिया की condition भी वहाँ पर देखने को मिलती है अब इसके असर को खत्म करने वाली homopathic दवा के बारे में बात करें या फिर कोई अपना एक नया homopathic treatment शुरू करना चाहरा है इसके असर को खत्म करके तो वहाँ पर नए सिर्य से homopathic treatment का शुरुआत भी किया जा सकता है medicine के बारे में जाने तो नक्सवामी का homopathic medicine का इस्तेमाल इसके लिए किया जा सकता है टू डॉप्स इसकी अगर ले ली जाए 30 potency में तो उसके क्या क्या फायद होंगे एक तो पुरानी जो असर आ चुके है ऐलोपैतिक medicine system के ड्रस के उनको ये खत्म कर देगी संतुलन प्रवाइट कराएगी हमारी बोड़ी में एक तरीके से sort of equilibrium यानि पूरी बोड़ी को संतुलित कर देगी और ये first remedy है first medicine है अगर किसी ने बहुत जादा डोजिंग की हो यानि कि बहुत जादा ऐलोपैतिक medicine का सेवन किया हो तो ये homeopathy में पहली जो है first indicated remedy है वहाँ पर इसका चुनाब किया जाता है 30 potential में इसकी दो गून जो है sufficient होती है मैंने medicine का link जो है description में देती है वहाँ पर जाकर आप इसको purchase कर सकते हैं अन्य बहुत सी बीमारियों में भी इसका इस्तेमाल किया जासा है तो आगे भी आपकी ये काम में बहुत ही helpful होगी आप मुझसे online concern करना चाहते हैं तो मैंने अपने email ID description box में देती है वहाँ पर जाकर आप मुझसे concern कर सकते हैं चैनल पर नहीं तो चैनल को ज़रू subscribe कीजिएगा कोई भी कह रही है तो मैं चैनल पर जरूर बताएं चैनल मिलते हैं अगली एक नई वीडियो में थैंक्यू